नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। दिल्ली के पूर्व शिक्षा मंत्री और उप मुख्यमंत्री manish sisodia शराब घोटाले मामले में तिहाड़ जेल में बंद है। तिहाड़ जेल में बंद होते हुए भी ये कहा जा रहा है कि अनिश्चित काल के लिए यहाँ पर किसी को बंद नहीं किया जा सकता है, ताउम्र के लिए सजा नहीं सुनाई जा सकती है, क्योंकि मामला यहाँ पर किसी हत्या से नहीं जुड़ जाता है, मामला यहाँ पर घोटाले से जुड़ जाता है, भ्रष्टाचार से जुड़ जाता है और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर उम्र कैद की सजा नहीं सुनाई जाती। ऐसे में कोर्ट की तरफ से ही दलीलें दी गई और manish sisodia को लेकर ये कहा गया कि उनका स्वास्थ्य भी ठीक नहीं है, तो ऐसे में वो अंतरिम जमानत पर भी बाहर आ सकते हैं। यहाँ पर कुछ वक्त पहले एलएनजेपी अस्पताल manish sisodia पहुंचे, लेकिन manish sisodia को अंतरिम जमानत मिलेगी नहीं मिलेगी, इसकी सुनवाई को लेकर अब 5 फरवरी का इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन manish sisodia को लेकर एक और बड़ी खबर सामने आती है। जब manish sisodia की बात करें तो यहाँ पर उनका जो Facebook Account है, जो यहाँ पर आम आदमी पार्टी के तमाम कार्यकर्ताओं के जरिए चलाया जाता है, उस Facebook Account को भी हैक कर लिया जाता है। आज के समय में चाहे आप कोई भी यहाँ पर सिस्टम चला रहे हो, कोई भी आपका अकाउंट हो, यहाँ पर खतरा तो बना रहता है। बैंक अकाउंट की बात करें या Facebook Account की बात करें, अब जब राजनेताओं के ही यहाँ पर, अ, अ, Facebook Account यहाँ पर सुरक्षित नहीं रहेंगे तो सवाल उठते हैं कि आखिरकार ये सुरक्षा व्यवस्था की जो बात की जाती है, टेक्नोलॉजी की जो बात की जाती है, तो क्या ऐसे में सवालिया निशान खड़े नहीं होते हैं? जिन उपकरणों को लेकर केंद्र सरकार दावा करती हुई नजर आती है कि आज के समय में हम आगे बढ़ रहे हैं, तकनीकी को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और उसी तकनीकी की वजह से यहाँ पर सवालों के घेरों में आ जाते हैं। तो अब आपको बता दें कि manish sisodia के Facebook Account को यहाँ पर हैक किया गया, जिसकी जानकारी यहाँ पर आम आदमी पार्टी के जरिए दी गई। अब देखना होगा कि क्या manish sisodia को तमाम तरीके से ऐसे शिकंजे में लेने के लिए क्या भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये किया जा रहा है, क्योंकि जब उनके फ़ोन की बात आई थी तो ये भी कहा गया था कि manish sisodia ने अपने फ़ोन यहाँ पर तोड़ दिए हैं ताकि यहाँ पर कोई जानकारी शराब घोटाले से जुड़ी हुई हासिल ना कर सके। अब देखना होगा इस मुद्दे पर केंद्र सरकार घिरती हुई नजर आती है या फिर manish sisodia तिहाड़ जेल में बंद ही रहते हुए नजर आते हैं। क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।